दोस्तों, आज आप सुनेंगे सस्पेंस और थ्रिलर्स की दुनिया के बादशाह जेम्स हैडली चेइस का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग नॉवल Sucker Punch hindi में। आज के वीडियो में आप सुनेंगे इसका दूसरा भाग। इसका पहला भाग सुनने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं Sucker Punch का दूसरा भाग, अध्याय तीन। बर्गेस एक अस्त व्यस्त डेस्क के पीछे बैठा था। एक बुझा हुआ सिगार उसके गंदे दांतों में था और उसके सर पर एक तुड़ी मुड़ी हैट थी। वो मछली पकड़ने वाले कांटे जैसी नाक वाला और किसी जहरीले मेंढक की तोंद जैसी रंगत लिए हुए एक ठिगना पतला आदमी था। एक लाल बालों वाली लड़की जो किसी मॉडल से कम नहीं थी, अपने टाइपराइटर से थोड़ा दूर हटकर बैठी हुई थी। उसने मुझ पर सवाल दागा, आप क्या चाहते हैं? और उसकी आवाज़ ऐसी थी जैसे किसी ने मुट्ठी भरकर खाली कैन सीढ़ियों पर उछाल दिए हों। मैं उससे मिलना चाहता हूँ, मैंने बर्गेस की तरफ इशारा करते हुए कहा। फिर मैंने बर्गेस को बताया कि मैं कौन था। मैंने उससे कहा, मैं लीड बीटर का साथी हूँ, मैं मिस शैली के कामकाज को संभालता हूँ। उसने मुझे ऊपर से नीचे देखा और फिर बोला, माफ करना मिस्टर विंटर्स, लेकिन तुम किसी भी तरह से बैंक के आदमी तो नहीं लगते। अरे वो सब छोड़ो, क्या तुम अब भी तीन सौ चौंतीस वेस्टर्न एवेन्यू खरीदने के दावेदार हो? मैंने सीधे काम की बात पर आते हुए कहा। हाँ बिल्कुल, लेकिन वो लीड बीटर ने मुझसे कहा था कि वो जगह बिक्री के लिए नहीं है। क्या तुम अब भी उसे अपने बताए दाम पर खरीदना चाहते हो? बिल्कुल चाहता हूँ। तो मैं इसका निपटारा कर सकता हूँ। अगर ये लड़की यहाँ से बाहर चली जाए और पाँच मिनट बाहर के नज़ारे का आनंद ले। वो पहले थोड़ा तमतमाया सा दिखा, लेकिन फिर उसने लड़की को बाहर जाने के लिए कह दिया। अब बोलो, क्या सौदा है? तुम अपने दामों पर वो घर ले सकते हो अगर तुम किराएदारों को भी मकान की बिक्री के साथ ही कबूल करो तो। मैंने अपना ऑफर उसके सामने रखा। मैं किराएदारों को साथ में क्यों लूंगा भला? वो इसलिए कि मिस शैली को ये किराएदारों से छुटकारा पाने का काम पसंद नहीं है। पैंतीस सालों या इसके आसपास से उन लोगों के पास ये घर है और वो काफ़ी बूढ़े हो गए हैं। मुझे लगता है तुम इस मामले में भावुकता से काम नहीं लोगे। घर तुम्हारा होने के बाद तुम उनसे छुटकारा पा सकते हो। उसने एक पल के लिए सोचा और फिर मुस्कुराते हुए बोला, ठीक है, मैं साइन कर दूंगा जब भी वो करने के लिए तैयार हो। बढ़िया, और अब मतलब की बात, मैंने कहा। उसकी आंखें एक बार फिर से सिकुड़ गईं। तुम कुछ ज्यादा ही स्मार्ट लगते हो, मुझे घूरते हुए उसने कहा। मुझे पाँच सौ डॉलर्स देने के बाद ही तुम उस घर को ले पाओगे, उससे पहले नहीं। मैंने कहा। पुराने पापी लगते हो तुम। देख लो, ये मेरा सुझाव है। बैंक तुमको पसंद नहीं करता और मिस शैली तुमसे डरती है। मेरे बीच में पड़े बिना ये घर लेने का तुम्हारा कोई चांस नहीं है। मेरा हिस्सा पाँच सौ डॉलर है। अगर उस घर की कीमत तुम्हारे लिए इतनी भी नहीं है तो ठीक है। अपने कंधे उचकाते हुए उसने कहा, डन।
ऐसी सौदेबाजी के लिए मैं हमेशा से शरीफ आदमी रहा हूँ। फिर उसने अपने अंदर की जेब से नोटों का भरा हुआ, घिसा हुआ अपना पुराना वॉलेट निकाला। उसका माल मत्ता देखकर मुझे उससे थोड़ा ज़्यादा माल ऐंठने की इच्छा हुई, लेकिन अफसोस, उसके लिए अब देर हो चुकी थी। उसने कहा, जब मेरा काम शुरू हो जाए, तब आना मिस्टर विंटर्स, और छोकरी लोग को एक बार मौका देना। तुम मुझे काफ़ी माहिर आदमी लगते हो। वो तो मैं हूँ। मैं कल तुम्हारे साइन करवाने के लिए वापस आऊँगा और कोशिश करूँगा कि प्रॉपर्टी जल्दी से जल्दी तुम्हारी हो जाए। उसके नोट उठाते हुए मैंने कहा यह दिन बड़ा ही शानदार बीत रहा था। लिटिल ईडन में पाँच या छह एस्टेट फर्म्स थीं। हैरिसन एंड फोर्ड सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा साख वाली फर्म थी। स्टीनबेक एंड हॉवे सबसे छोटी और सबसे बदनाम फर्म थी। मैंने निश्चय किया कि ये फर्म Vestal का बिज़नेस संभालने में पूरा ज़ोर लगा देगी। वो सही लोग थे और शैली फाउंडेशन से ज़्यादा किराया निकाल सकते थे। उनके उगाही वाले कर्मचारी पहलवानों जैसे थे, जो आसानी से किराए की वसूली के लिए अपने साथ अखबार में लिपटी हुई शीशे की रॉड लेकर चलते थे, जो लोगों के लिए इशारा होती थी। जब मैं पेड़ों से घिरी चौड़ी सड़क पर कैडिलॉक ड्राइव कर रहा था तो मुझे थोड़ी चिंता थी कि बर्नी हॉवे पर क्या अपना दुस्साहस आजमा पाऊँगा या नहीं। मैं उससे कभी मिला नहीं था, लेकिन उसकी साख एक सूदखोर और धोखेबाज के रूप में कुख्यात थी। काफ़ी कुछ इस बात पर निर्भर था कि हमारी बातचीत कैसे होती है और वो Vestal के व्यापार में कितनी गहराई तक अपनी रुचि दिखाता है। उससे मिलने में मुझे कोई परेशानी नहीं हुई। जैसे ही मैंने रिसेप्शनिस्ट को बताया कि मैं बैंक से हूँ, वो सीधा मुझे उसके ऑफ़िस में ले गई। हॉवे काफ़ी मोटा आदमी था। लंबा कद, गोल गेंद जैसा चेहरा, झुकी हुई मूछें और पैनी नीली आँखें। उम्र के लिहाज से वो पचास के पेटे में होगा, लेकिन उससे ज़्यादा बूढ़ा लगता था। जब मैंने कमरा पार किया तो उसने दूरबीन जैसी अपनी निगाहों से मुझे देखा, फिर खड़ा हुआ और अपना भारी भरकम हाथ मुझसे मिलाने के लिए आगे बढ़ाया। आपसे मिलकर खुशी हुई मिस्टर विंटर्स, बैठिए। मैंने बैठते हुए कहा, आप भी बिज़ी आदमी हैं और मैं भी, इसलिए सीधे सीधे मतलब की बात पर आता हूँ। मेरे विचार से आप जानते हैं कि Pacific banking corporation miss Shelley के मामले देखता है। जी हाँ, मिस शैली के साथ किसी भी सौदे में बैंक को रिप्रेजेंट करना मेरा काम है। अभी मैंने हाल ही में ये ज़िम्मेदारी संभाली है और मैं इधर उधर थोड़े बदलाव कर रहा हूँ। क्या आप शैली फाउंडेशन के लिए किराए की वसूली करने का काम करना चाहते हैं? उसने अपनी मोटी उंगली से अपनी नाक को रगड़ा और बोला, क्या हैरिसन एंड फोर्ड ये काम छोड़ चुके हैं? मिस शैली उनको छोड़ने के बारे में सोच रही हैं। असल में वो इन आंकड़ों में पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी चाहती हैं। इतना कहकर मैंने अपनी फ़ाइल से शैली फाउंडेशन की पिछले महीने की किराए की स्टेटमेंट निकाली और मेज़ पर उसकी तरफ़ सरका दी। उसने कुछ देर उसे देखा और फिर बोला, इसमें तो कोई मुश्किल नहीं होगी। जो भी किराया मेरे क्लाइंट चाहते हैं, मेरे आदमी उसकी उगाही में एक्सपर्ट हैं। यानी तुमको लगता है कि तुम इससे निपट सकते हो? निश्चित तौर पर।
काश वो मुझे थोड़ा और जोश से भरा हुआ सुनाई देता। हमने एक दो मिनट के लिए शर्तों पर बात की। मुझे आश्चर्य हुआ कि हैरिसन एंड फोर्ड के मुकाबले उसका कमीशन थोड़ा कम था। मैंने कहा, तुम ये समझ लो कि फाउंडेशन तो एक बाल्टी में सिर्फ़ बूंद के बराबर है। मिस शैली की सारे देश में प्रॉपर्टीज़ हैं। मैं शायद उनको राज़ी करने में कामयाब हो सकता हूँ कि वो उन सब की देखरेख तुम्हें करने दे। क्या तुम ये संभाल सकते हो? निस्संदेह मिस्टर विंटर्स, हमारी संस्था छोटी बड़ी किसी भी एस्टेट को संभालने के लिए पूरी तरह से तैयार है। उसके इस रुख ने वो रास्ता तैयार किया जो मैं अगली चाल के लिए सोच रहा था। मैंने अनुमान लगाया कि वो जानबूझकर इस तरह खेल रहा था। मैंने उससे फिर कहा, देखो, मैंने ये कहा है कि मैं उसे राज़ी कर सकता हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ज़रूर राज़ी कर ही लूँगा। उसने बड़े ही आराम से जवाब दिया, अगर तुम पहले इंतज़ार करना चाहते हो और देखना चाहते हो कि हम शैली फाउंडेशन को कैसे संभालते हैं तो मुझे ये फैसला तुम्हारे ऊपर छोड़ते हुए खुशी होगी। अब इस जवाबी तलवारबाजी में मुझे दूसरा कोई रास्ता नहीं सूझा, इसलिए आखिर मुझे खुले में उतरना ही पड़ा। मैं मुस्कुराया और बोला, क्या हम हवाई घोड़े दौड़ाना छोड़कर इस मुद्दे को लेकर कोई ठोस बात करें? मेरे पास एक ज़बरदस्त प्रस्ताव है, जिसे शहर की हर एस्टेट फर्म झपट कर लेने को तैयार हो जाएगी, लेकिन मैं वो तुम्हारे लिए पेश कर रहा हूँ। लेकिन इसमें मेरा क्या फ़ायदा होगा? मुझे तुम्हारी बात समझ नहीं आई, मिस्टर विंटर्स। तुमने कहा था कि तुम पैसिफिक बैंकिंग कॉरपोरेशन के कर्मचारी हो। क्या तुमने ऐसा नहीं कहा था? मैंने अपनी गर्दन ऊँची करते हुए कहा, मैं किसी का नौकर नहीं हूँ। मैं बैंक के लिए काम करता हो सकता हूँ, लेकिन मैंने काफ़ी पहले ही इस मामले में होने वाले बदलाव का अंदाज़ा लगा लिया था। तुम शायद ये जानना चाहोगे कि बैंक अभी भी हैरिसन एंड फोर्ड की सेवाएँ बरकरार रखने को इच्छुक है। तुम इस बात को समझने की कोशिश करो, मिस्टर हॉवे। तुम्हारी फर्म शहर में ज़्यादा इज्जतदार नहीं मानी जाती है। बैंक तुम्हें कोई बिज़नेस नहीं देगा और ये तुम अच्छी तरह से जानते हो। लेकिन इस हालात को मैं बदल सकता हूँ। मेरा मिस शैली के ऊपर काफ़ी प्रभाव है। और क्या तुम्हें कोई कारण लगता है कि मुझे बिना किसी अपने फ़ायदे के उसका बिज़नेस तुम्हें दे देना चाहिए? उसने कुछ देर मुझे ध्यान से देखा और फिर बोला, मैं तुम्हारा मतलब समझ रहा हूँ। क्या चाहते हो मिस्टर विंटर्स? एक हज़ार डॉलर। उसके बदले अभी इसी वक्त मैं तुमको मिस शैली की सारी प्रॉपर्टीज़ की देखभाल करने के लिए एक लेटर दे सकता हूँ। कुछ देर सोचने के बाद उसने कहा, मुझे मिस शैली का खुद का साइन किया हुआ लेटर चाहिए।
अगर तुम मुझे वो दे सकते हो तो तुम्हें तुम्हारा पैसा मिल जाएगा। उसे लेटर साइन करके देने में, Vestal को राजी करने में मुझे किसी परेशानी की आशंका नहीं थी। मैंने कहा, ठीक है, मैं कल दोपहर तक लेटर लेकर तुम्हारे यहाँ आता हूँ। बहुत बढ़िया। तुम्हारे साथ बिजनेस करके मुझे खुशी हुई मिस्टर विंटर्स। तुम अपने लिए रास्ता अच्छी तरह से निकाल सकते हो। तो मेरा पैसा नगद तैयार रखना मिस्टर हॉवे। जरूर। Good day mister Winters. बाहर गली में मैं अपने चेहरे से पसीना पहुंचने के लिए थोड़ा रुका। बर्गेस को चारा डालना आसान था, लेकिन अब मुझे चिंता हो रही थी कि हॉवे के ऊपर वही पासा फेंकना कहीं कोई गलत कदम तो नहीं हो गया था। हालांकि मेरे साथ चलने में उसे हर चीज़ का फायदा था, लेकिन अगर उसने बैंक में मेरी शिकायत कर दी तो मैं फंस सकता था। वैसे मुझे यकीन नहीं था कि वो ऐसा करेगा। Vestal का बिजनेस उसे मिलने का दूसरा कोई चांस नहीं था जब तक वो मेरे हिसाब से नहीं चलता। मैंने एक सिगरेट सुलगाई और फुटपाथ पार करके कैडिलॉक तक जा पहुंचा। खतरे तो मुझे उठाने ही पड़ेंगे। अगर ये सब कुछ कामयाब रहा तो मैं पंद्रह सौ डॉलर्स के फायदे में होऊंगा। अब पैसा अगर चाहिए था तो उसके लिए थोड़ा बहुत जोखिम तो उठाना ही पड़ता। बैंक में वापस पहुंचने पर अपने डेस्क पर मुझे संदेश मिला कि मैं वहां पहुंचते ही स्टर्नवुड को रिपोर्ट करूं। एक पल के लिए मेरा दिल ताज़ी पकड़ी गई मछली की तरह उछला। क्या हॉवे या बर्गेस में से कोई उस तक पहुंच तो नहीं गया? जब मैंने उसके ऑफिस में कदम रखा तो मेरे चेहरे पर पसीने की ठंडी बूंदें नजर आ रही थीं। वो मुझे देखकर मुस्कुराया और उसकी उस मुस्कुराहट से मैं समझ गया कि सब ठीक था। आओ Chad, बैठो। मिस शैली तुमसे काफी खुश लग रही हैं यंग मैन। असल में उसने तुम्हारे बारे में मुझे फोन करने का भी कष्ट उठाया और ऐसा आज से पहले कभी नहीं हुआ है। मैंने बड़ी ही लापरवाही दिखाते हुए कहा, आप तो जानते हैं ये सब कितना मुश्किल है। लगता है आखिरकार हम इसे करने में सफल हो गए हैं। मैं तो कहूंगा कि ये सब कुछ तुमने ही किया है। उसने मुझे बताया है कि तुम यहाँ एक प्राइवेट ऑफिस लेने वाले हो। मुझे ऐसा लगता है कि वो हमारे यहाँ आ सकती है और तुम्हारे साथ कुछ बातों की चर्चा करना चाहेगी। इस खबर ने मुझे चौंका दिया। मुझे Vestal से ये उम्मीद नहीं थी कि वो मेरे लिए इस बारे में बात करेगी। मुझे आश्चर्य हुआ कि कहीं मैं उसके लिए उसकी उम्मीद से ज्यादा काम का साबित तो नहीं हुआ हूं। स्टर्नवुड अभी भी बोल रहा था, मेरे ख्याल से तो ये एक बड़ा ही शानदार सुझाव है। असल में तुम्हारा नया कमरा अब तुम्हारे लिए पूरी तरह तैयार है। जैसे ही मिस शैली ने ये बात मुझे कही थी, मैंने उसे रेडी करने के आदेश दे दिए थे। मैं चाहता हूं कि वो अक्सर यहाँ पर आया जाया करे। शैली के कमरे से अगला कमरा तुम अपने ऑफिस के लिए ले लो। उससे बाहर का नज़ारा काफ़ी सुंदर दिखता है और वो अच्छी तरह सजा हुआ भी है। मैं मिस गुड चाइल्ड को तुम्हारे स्टेनोग्राफर के रूप में विस्तार से बता चुका हूँ। अच्छा ये बताओ कि उन तीन मसलों का क्या हुआ जो मिस शैली उठा रही थी? तुमने उनमें कैसे सफलता पाई?
बैंक वापस आते हुए मैं रास्ते में ही फैसला कर चुका था कि इन प्रश्नों का बढ़िया सा जवाब मुझे कैसे देना था। मैंने कहना शुरू किया, देखिए सर, मैं मिंक कोर्ट के मामले में उससे बात करने में सफल हो पाया। इसमें थोड़ा समय लगा, लेकिन मैंने उसे समझा दिया कि इसमें हम पीछे नहीं हटेंगे। मैं इस बारे में एकदम स्पष्ट था। मैंने उसे कह दिया कि ये टैक्स की धोखाधड़ी होगी और उसे इसके लिए सजा भी हो सकती है। इस बात ने उसे डरा दिया। स्टर्नवुड ने खुश होते हुए कहा, बहुत बढ़िया। मुझे तुम्हें यह बताने में कोई झिझक नहीं है कि हम उससे इस तरह बर्ताव करते हुए बड़े ही चिंतित थे। उसका स्वभाव बहुत ही विस्फोटक है। अब बाकी के दो मुद्दों के बारे में मामला कैसे हल हुआ? मुझे खेद है सर, लेकिन वो मेरे पहुँचने से पहले ही इस बारे में कदम उठा चुकी थी। मुझे लगता है लीड बीटर शायद उसे सही ढंग से संभाल नहीं पाया। उसने महसूस किया कि उसे डराया जा रहा था और उसने अपनी आज़ादी दिखाई। उसने अपना घर बर्गेस को बेच दिया और किराया उगाही का काम स्टीनबेक एंड हॉवे को ट्रांसफ़र कर दिया और शैली फाउंडेशन का किराया बढ़ा दिया। हॉवे ने वेस्टल को आश्वासन दिया है कि वो बिना किसी कठिनाई के ज़्यादा पैसा वसूल कर सकता है। स्टर्नवुड चौंका, स्टीनबेक एंड हॉवे? वो तो सूदखोर हैं। हॉवे धोखेबाज आदमी है। हाँ सर, मैंने ये सब बातें उसे बताई थी, लेकिन उसने मुझे अपने काम से काम रखने के लिए कहा। हॉवे उससे खूब सारा पैसा कमा सकता है। अगर आपकी इजाज़त हो सर, तो उस पर जो भी थोड़ा बहुत मेरा प्रभाव है, उसे इस्तेमाल करने का मैं प्रस्ताव रखता हूँ और उसे मनाने की कोशिश करता हूँ कि वो मुझे हॉवे से सीधी डील करने दे। मैं उसके ऊपर लगाम लगा सकता हूँ। स्टर्नवुड की आँखें अचानक सतर्क हो गईं। प्रभाव? क्या मतलब है इस बात से तुम्हारा? तुम्हारा वेस्टल पर क्या प्रभाव है? मैंने तुरंत महसूस किया कि मैं थोड़ा ज़्यादा ही आत्मविश्वासी हो गया था। वो मैं जानता हूँ सर कि ये आपको थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन मुझे लगता है कि मिस शैली मेरी राय स्वीकार कर लेंगी। हम हॉवे को सिर्फ़ काबू में नहीं करना चाहते Chad, हम उससे छुटकारा पाना चाहते हैं। मेरे ख्याल से यही बेहतर रहेगा कि मिस शैली से मैं खुद बात करूँ। अब मैं बहुत ही फंसा हुआ महसूस करने लगा। अगर उसने हॉवे के बारे में वेस्टल को फ़ोन कर दिया और स्टर्नवुड को ये पता लग गया कि वो हॉवे के अस्तित्व को भी नहीं जानती है, तो मेरी तो हो गई ऐसी की तैसी। जैसे ही वो टेलीफोन तक पहुँचा, मैंने कहा, अरे एक मिनट रुकिए सर, आप तो जानते ही हैं कि वो कैसी औरत है। आपकी बात सुनकर वो ये सोच सकती है कि उसे अभी भी डराया जा रहा है। लेकिन Chad, ये मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं हॉवे के बारे में उसे चेतावनी दूँ।
असल में सर, जब मिस शैली ने मुझे बताया कि उसने क्या किया है तो मैं हॉवे के पास शहर गया था। आखिर में वो नाराज़ हो गई। उसने मुझसे कहा है कि अगर उसने हॉवे के बारे में हमसे और कुछ सुना तो वो बैंक में अपना अकाउंट बंद कर देगी। अगर मैं उसे इस बात के लिए मना लेता हूँ कि वो सारे रेंट स्टेटमेंट मुझे देखने दे तो मुझे नहीं लगता कि हॉवे ज़्यादा कुछ नुकसान कर पाएगा। स्टर्नवुड ने अपना हाथ टेलीफोन से हटा लिया और फिर बोला, क्या तुम्हें लगता है कि तुम ये काम कर सकते हो? हाँ, मुझे लगता है सर कि मैं कर पाऊँगा। तब तो शायद यही ज़्यादा ठीक रहेगा। मुझे खुशी होगी अगर आप पहले एक बार मुझे कोशिश करने दें। अगर मैं फेल हो जाऊँ, तब आप आगे संभाल लेना। इससे आपको बात करने का अच्छा बहाना भी मिल जाएगा। आप कह सकते हो कि मैं हमारा केस सही ढंग से नहीं संभाल पाया। ये बात उसे पसंद आई और वो वापस अपनी कुर्सी पर बैठ गया। ठीक है, कल उससे मिलो और बात करो। अगर तुम कामयाब नहीं हुए तो मैं उससे बात करूँगा। लेकिन चलो, एक बात तो ठीक है, कम से कम तुमने मिंक कोट वाला मामला तो सुलटाया। वो मुझे चिंता में डाल रहा था। उस मामले में तुमने अच्छा काम किया। Thank you sir. और फिर मैं तेज़ी से उसके कमरे से बाहर निकल आया। अध्याय चार। अगली सुबह नौ बजे से पहले मैं अपने नए ऑफ़िस में था। अभी पूरा दिन मेरे सामने था और मैं उसके लिए पूरी तरह से तैयार था। रात के समय मैंने कुछ गहन सोच विचार किया था। मेरे पास कई तरह के आइडिये थे जो मुझे कुछ पैसा अपने लिए कमाने का मौका दिला सकते थे। मैंने Vestal शैली के नाम की ताकत को महसूस किया। अगर मैं अपने पत्ते सावधानी से चलूँ तो मैं उसके नाम को भुना सकता हूँ। कहीं भी उसका बिज़नेस किसी को भी सौंप कर खुद अच्छा खासा मुनाफा कमा सकता हूँ। मैंने ये भी महसूस किया कि मैंने उस बर्गेस के ऊपर ज़्यादा पैसे के लिए दबाव नहीं डाला। मैं हॉवे को तीन हज़ार डॉलर्स ज़्यादा देने के लिए पटा सकता था। मैंने अपना मन बनाया कि आगे से मैं अपनी मांगों को लेकर किसी के भी साथ कोई नरमी नहीं बरतूँगा। मेरे पास अगर बेचने के लिए कुछ है और वो उसे खरीदना चाहते हैं तो उनको उसकी कीमत मुझे अदा करनी ही होगी। हॉवे के लिए ड्राफ्ट लेटर पूरा करने के बाद मैंने डाउनटाउन के एक युवा वकील जैक केर को फ़ोन लगाया, जो मेरा पुराना जानकार था। मैंने उसे कहा कि मैं चाहता था कि 334 वेस्टर्न एवेन्यू की बिक्री का मामला वो देखे और मैंने उसको उसी दिन सारे ज़रूरी दस्तावेज़ देने का भी आश्वासन दिया। उसके बाद मैंने एक घंटा Vestal के इन्वेस्टमेंट्स को समझने में लगाया। जैसा कि मैंने सोचा था, उसकी एक एक पाई सरकारी बॉन्ड्स और गिल्ट संबंधी स्टॉक्स और ऐसे ही जगहों पर इन्वेस्ट की गई थी, जहाँ पर उसका पैसा पूरी तरह सुरक्षित था। मैंने कुछ देर और गहराई से सोचा, फिर कुर्सी पीछे धकेल कर अपना हैट उठाया। West City street car drive करता हुआ मैं दफ्तरों की एक बड़ी इमारत के बाहर पहुँचा। एलिवेटर से मैं पाँचवें माले पर गया और कॉरिडोर में चलता हुआ मैं रायन ब्लैकस्टोन के ऑफ़िस में गया। मैं कुछ सालों से ब्लैकस्टोन से परिचित था। वो युवा, खुशमिजाज और साधारण सा आदमी था।
उसने अपने पिता का स्टॉक और बॉन्ड्स का कारोबार संभाल लिया था और अब वो एक कामयाब दलाल था। मुझे देखकर वो थोड़ा हैरान हुआ। आज क्या चीज़ तुम्हें यहाँ खींच लाई? आओ, अंदर आओ, उसने कहा। बैठने के बाद मैंने उससे कहा, देखो रायन, शैली के अकाउंट में से थोड़ा सा हिस्सा लेना तुम कितना पसंद करोगे? मैंने कल ही उसका अकाउंट संभाला है और आज मैं इस हैसियत में हूँ कि थोड़ा कारोबार तुम्हारे साथ हो सकता है। इससे अच्छा तो मेरे लिए शायद और कुछ नहीं होगा, उसने कहा। मैं मिस शैली के स्टॉक्स का रिकॉर्ड चेक कर रहा था। लीड बीटर ने महीनों से उसके लिए एक ढेला नहीं कमाया। मुझे लगता है कि मैं उसे तुमको एक मौका देने के लिए मना सकता हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे मामला जमाना पड़ेगा। तुम कहना क्या चाहते हो? उसने पूछा। कोई ऐसा शेयर जानते हो जो ऊपर चढ़ने की बस शुरुआत करने वाला हो? ऐसी तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो बढ़ सकती हैं, लेकिन मैं उनकी गारंटी बिल्कुल नहीं ले सकता, उसने कहा। मान लो तुम्हारे पास एक मिलियन का चौथाई हिस्सा स्टॉक मार्केट में लगाने के लिए है, क्या वो पैसा शेयरों के दाम बढ़ने के लिए मजबूर नहीं करेगा? वो एकदम से सकपका गया। अगर ये रकम सही स्टॉक में लग जाए तो निश्चित तौर पर यह बढ़ेगा ही बढ़ेगा, उसने कहा। मैं ये चाहता हूँ कि कोई ऐसा स्टॉक जो पहले से बढ़ रहा हो, हम उसमें एक मिलियन का चौथाई हिस्सा लगाएंगे और ना समझ लोग ये समझेंगे कि वो स्टॉक आसमान छूने वाला है। किसी ऐसी ही चीज का पता लगाओ। हाँ, ऐसा है ना, एक कॉनवे सीमेंट्स है। पिछले कुछ दिनों में ये पांच पॉइंट बढ़ा है, लेकिन इसमें खतरा है चैड। हाँ, यानी इसमें जोखिम है, लेकिन शैली का अकाउंट ये जोखिम झेल लेगा। दस हजार डॉलर से ज्यादा का तो नुकसान नहीं होगा ना? उसने हैरानी से मुझे देखा और बोला, लानत है मेरे ऊपर अगर तुमने बैंकर की तरह मुझसे बात की, लेकिन मान लो अगर दस हजार डॉलर्स का नुकसान हो गया तो क्या इसकी संभावना है? मैंने पूछा। मैं कहूंगा पचास में से एक। लेकिन एक मिनट रुको चैड, क्या तुम्हारे पास इस तरह की डील करने के लिए बैंक से कोई ऑफिशियल लेटर है? मुझे बैंक की अथॉरिटी की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास मिस शैली की अथॉरिटी है। मैंने उसे बताया है कि मैं एक उभरते हुए नए ब्रोकर को ढूंढने की कोशिश करूंगा और अगर उसका दाम नहीं चला तो क्या वो दस हजार डॉलर्स का नुकसान झेलने के लिए तैयार होगी? तो उसने कहा है कि वो इतना नुकसान झेल लेगी। वो काफ़ी देर तक मुझे देखता रहा, फिर बोला, देखो चैड, अगर तुम चाहते हो कि मैं वो पैसा निवेश करूं तो मैं ये आदेश लिखित में चाहूंगा। हाँ, तो तुम लिखित में ले सकते हो। मुझे कागज़ का एक टुकड़ा दो। मैंने उसके कहे अनुसार लिख दिया, लेकिन उस पर अपने साइन नहीं किए। मुझे वहां तुम्हारे सिग्नेचर चाहिए चैड, मैंने पेन नीचे रखते हुए कहा। सिग्नेचर तुम्हें ज़रूर मिल जाएंगे, लेकिन कुछ चीज़ें पहले से तय हो जाएं। तुम्हें क्या लगता है मैं किस बात के लिए देश के सबसे बड़े अकाउंट की पेशकश तुम्हारे सामने करूँगा। तुम्हारे पास जितना कभी तुमने ख्वाबों में भी नहीं सोचा होगा, उससे ज़्यादा पैसा संभालने का मौका है। तुम्हारे पास मौका है कि सारी मशहूर और बड़ी फर्म्स तुम्हें Vestal शैली के ब्रोकर के रूप में पहचाने। तो इसीलिए अगर तुम्हें ये सब मिल रहा है तो उसमें मेरा भी तो कोई फ़ायदा होना चाहिए। उसने हैरानी से मुझे देखा और बोला, ये सब क्या है Chad? तुम इस तरह से बातें नहीं कर सकते जबकि तुम बैंक के लिए काम कर रहे हो। अच्छा, मैं ऐसा नहीं कर सकता। ठीक है, तो फिर मैं यहाँ से चला जाता हूँ और लॉवेन एंड फ्रैंक से बात करता हूँ। मुझे नहीं लगता कि वो इतने बड़े ऑफ़र को सिर्फ़ इसलिए अस्वीकार कर देंगे क्योंकि मैं एक बैंक में काम करता हूँ। अरे एक मिनट रुको Chad, क्या बैंक भाड़ में गया बैंक? ये बात तुम्हारे और मेरे बीच में है। अगर ये तरीका तुम्हें पसंद नहीं है तो बोलो, मैं कहीं और चला जाता हूँ। उसने अपने कंधे उचकाए और बोला, ठीक है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि तुम जानते हो कि तुम क्या कर रहे हो। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। अब मेरी बात सुनो, अगर तुम आधा कमीशन मुझे दो तो ये अकाउंट तुमको मिलेगा। आधा कमीशन का आधा, उन सारे सौदों पर जो तुम मिस शैली के लिए करोगे। या तो हाँ बोलो या फिर इस सौदे को छोड़ो। कुछ पल के लिए उसने मुझे परखा और फिर हंस दिया। तुम बहुत बड़े ठग हो, ये बात तो पक्की है। वैसे क्या तुम सच में कॉन्वे सीमेंट्स के बारे में आश्वस्त हो? बिल्कुल, वो तो मैं हूँ। मैंने लेटर पर साइन किए और उसे मेज के पार उछाल दिया। ढाई लाख डॉलर्स के शेयर खरीद लो। जैसे ही ये दो या तीन पॉइंट्स आगे बढ़े, निकल जाओ। तुम आज भी निकल सकते हो। अगर ये दौड़ना शुरू करे और सच में ही बढ़ जाए तो फिर क्या? क्या मैं रुका रहूँ? उसने पूछा। नहीं, अगर हो सके तो तुम आज ही बाहर निकल जाओ। मैं चाहता हूँ कि वो तेज़ी से मुनाफा कमाए। वो एक लालची कुतिया है और अगर उसने देखा कि मैं उसे इतनी जल्दी मुनाफा दे रहा हूँ तो पता नहीं वो कितना बिज़नेस हमको दे देगी। कुछ और बातचीत के बाद मैंने उससे विदा ली और ड्राइव करता हुआ वेस्टर्न कैलिफ़ोर्निया बैंक पहुँचा। बर्गेस के दिए हुए पैसों में से सौ डॉलर्स का उपयोग करते हुए मैंने एक अकाउंट खोल लिया। फिर मैं वापस अपने बैंक गया। उस समय मैं सातवें आसमान पर था। मेरे पास कार थी, अपना ऑफ़िस था, एक स्टेनोग्राफर थी, बैंक में पैसा था और बहुत सारा पैसा कमाने के अवसर मेरे सामने खड़े थे। मैं अभी फ्लोरियन रेस्टोरेंट के महँगे लंच के बारे में सोच ही रहा था कि तभी टेलीफोन की घंटी बजी। उधर से आवाज़ आई, मिस्टर विंटर्स, मैं मिस डोलान बोल रही हूँ। मिस डोलान? अरे हाँ, मिस शैली की सेक्रेटरी। कैसी हो? मिस शैली चाहती हैं कि तुम फ़ौरन यहाँ आ जाओ। ये मिस शैली मेरे लिए दुर्भाग्यशाली साबित होने वाली थी।
मैं भूखा था और इसके अलावा मैंने निश्चय किया था कि मैं हर बार उसकी उंगली के इशारे पर कूद कर वहाँ नहीं पहुँचने वाला था। मैंने कहा, मैं दो बजे के बाद वहाँ पहुँच जाऊँगा। मेरे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं उनके दस्तखत के लिए। उन्होंने कहा है अभी, इसी वक्त। प्लीज़ मेरे लिए कोई बहाना बना दो। मैं दो बजे तक कहीं फंसा हुआ हूँ। तुम मेरी बात समझ नहीं रहे हो, मिस्टर Chad. इस बात का संबंध मिस्टर हॉवे से है। एक अदृश्य घूंसा मेरे ऊपर हथौड़े की तरह पड़ा। उसके बारे में क्या हो गया? वो अभी अभी यहाँ से गया है। मिस शैली ने कहा है तुम्हें तुरंत यहाँ बुलाने को। इतने गुस्से में मैंने उनको आज तक नहीं देखा है। ओह तो उस कुतिया के पिल्ले ने मुझसे धोखा किया। अचानक मैं इतने तनाव में आ गया कि मेरे मुँह से एक शब्द भी नहीं निकल पाया। अब मैं बैंक के दरवाजे से बाहर निकाले जाने से बस जरा सा ही दूर था। मुझे अंदाज़ा हो जाना चाहिए था। वो सूदखोर स्टर्नवुड के पास जाने की जहमत नहीं उठाएगा, लेकिन सीधा Vestal के पास पहुँच जाएगा, जो मुझे सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकती थी। क्या तुम सुन रहे हो, मिस्टर विंटर्स? जो मैं कह रही हूँ उसे ध्यान से सुनो। जब वो इतने गुस्से में होती है तो उससे निपटने का एक ही रास्ता होता है। उससे माफ़ी मत मांगो। अपने लिए कोई बहाना मत बनाओ। तुम्हें वापस उसके ऊपर चिल्लाना होगा। वो तुमको जो दे, तुमको उससे ज़्यादा बेहतर करके लौटाना होगा। मेरी बात समझ रहे हो तुम? तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। कोई भी आदमी जिसके अंदर उससे ज़्यादा चिल्लाने का हौसला हो, उसे धराशायी कर सकता है। मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। वो सिर्फ़ चिल्लाना और गुस्सा दिखाना जानती है, लेकिन असल में उसके अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है। तुम सुन रहे हो ना मैं क्या कह रही हूँ? तुम मुझे बहका तो नहीं रही हो? बिल्कुल नहीं। ये तुम्हारी आखिरी उम्मीद है। मैं ये नहीं कहती कि इससे तुम्हारा कोई भला होने वाला है, लेकिन तुम्हारे सामने एक यही उम्मीद है। तुम चाहे और जो भी करो, लेकिन बहाने मत बनाना। क्या मैं उसे कह दूँ कि तुम अभी आ रहे हो? हाँ, उसे कह दो कि मैं पौने घंटे में वहाँ पहुँच जाऊँगा। और मुझे ये नहीं पता मिस डोलान कि तुम ये सलाह मुझे क्यों दे रही हो, लेकिन मैं इसकी सराहना करता हूँ। उसने फ़ोन रख दिया। मैंने अपने हाथ से चेहरे पर आए पसीने को पहुँचा। अगर मैं चिल्ला चिल्ला कर छत फाड़ने का हौसला कर भी लेता हूँ तो आखिर में चलेगी तो Vestal की ही। कार, ऑफ़िस, हॉवे के हज़ार डॉलर्स, ब्लैकस्टोन का आधा कमीशन और साथ में मेरी नौकरी, ये सब कुछ अब छूटने के कगार पर थे। अपनी गाड़ी को तेज रफ्तार से चलाता हुआ मैं नज़दीक के बार में पहुँचा। फिर अंदर जाकर मैंने तीन डबल विस्की के पैग अपने हलक से उतनी ही तेज़ी से नीचे उतारे जितनी तेज़ी से बारमैन ने उनको बनाया था। विस्की ने दोबारा मेरे पैरों में जान डाल दी। क्लिफ साइड की यात्रा मैंने करीब सात मिनट में पूरी की। इस समय मैं तूफानी रफ्तार से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। हरगिस ने दरवाज़ा खोला और मेरा हैट लिया। मिस शैली आपका इंतज़ार कर रही हैं, सर, उसने कहा।
आप उनसे टेरेस पर मिलेंगे। मैंने एक गहरी सांस ली और टेरेस पर कदम रखा। मुंडेर के ऊपर बैठे हुए और हिलते हुए वो बोली, ओहो, चालाक, स्मार्ट मिस्टर विंटर्स। उसकी आवाज़ बहुत ही कड़क और गुस्से में थी। मैं अपने हाथों को जेब में डाले टेरेस पर थोड़ा और आगे बढ़ा। मेरा दिल धाड़ धाड़ करके मेरी पसलियों से टकरा रहा था। मुझसे क्या सुनने की उम्मीद है आपको? मैंने कहा। ये ढोंग मत करो कि तुम्हें कुछ नहीं पता और मुझसे झूठ बोलने की तो हिम्मत भी मत करना। ये सब किस लिए हो रहा है? क्या मैंने किसी बात से तुम्हें नाखुश कर दिया है या कुछ और बात है? क्या तुम बर्नी हॉवे को जानते हो? हाँ, जानता हूँ। वो एक स्मार्ट क्रिमिनल लॉयर है। मैं उससे आपके बारे में बात करने ही वाला था, मिस शैली। मेरे ख्याल से आपके लिए फाउंडेशन का किराया इकट्ठा करने के लिए वो बिल्कुल सही आदमी है। तुम उस बात को छोड़ो, तुमने एक हज़ार डॉलर्स के बदले उसे काम देने का ऑफ़र दिया या नहीं दिया? बिल्कुल दिया। तो उसमें क्या बात हो गई? ये तो एक आम बात है। जब हॉवे जैसे गिरे हुए आदमी से बिज़नेस किया जाए तो उससे कमीशन की उम्मीद तो की ही जाती है। वो भी तब जब आप उसे किसी काम के लिए ऑफ़र कर रहे हो। लेकिन शायद ये वो मुद्दा नहीं है जिस पर आप इतना गुस्सा कर रही हैं। क्या मेरी ये बात सही है, मिस शैली? वो अपनी जगह से उठकर मेरे नज़दीक आ गई। और तुम्हारी नीयत उस पैसे को अपने पास रखने की है। यहाँ बात को खत्म करने का एक मौका अपने आप ही मेरे पास आ गया था। मैं उसे कह सकता था कि मेरी नीयत वो पैसा उसे सौंपने की थी और वो इतनी लालची हो सकती थी कि वो शायद उन पैसों को ले लेती और शांत हो जाती। शायद उन तीन विस्की के गिलासों ने मुझे दुस्साहसी बना दिया था। मुझ पर यह लानत होती अगर मैं उसको वो पैसे देने का ऑफ़र देता। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, आप इस बारे में मुझसे क्या करने की उम्मीद करती थी? क्या इसे कहीं दान में दे देता? इसका मतलब ये हुआ कि तुमने रिश्वत मांगी और उस रिश्वत के बदले तुम हॉवे को मेरी अथॉरिटी देने जा रहे थे कि वो फाउंडेशन का किराया वसूले। यही बात है ना? रिश्वत गलत शब्द है मिस शैली। मैं कमीशन ले रहा था जिसका मैं खुद को हकदार मानता हूँ। कैसे इसके हकदार हो तुम? घटिया बदमाश! तुम्हारी हिम्मत कैसे हो रही है मेरे सामने खड़े होकर बंदर की तरह दांत निकालने की? और इस बात की कि मेरा नाम इस्तेमाल करके अपनी सड़ी हुई जेब भर सको। मैंने अचानक एक कदम उसकी तरफ़ आगे बढ़कर उसकी ठुड्डी अपने हाथ में ले ली। क्या तुम मुझे बदमाश कह रही हो? हाँ, मैं वही कह रही हूँ। तुम एक गिरे हुए आदमी से ज़्यादा कुछ नहीं हो। एक बहुत बड़े डाकू हो तुम। जब मैंने तुम्हें तुम्हारे भड़कीले सूट में देखा था तो तुम्हारे चिकने चुपड़े तौर तरीकों को देखकर ही मैं समझ गई थी कि तुम एक बहुत ही बड़े बदमाश हो। वो जितने गुस्से में थी, मैंने उतने ही शांत स्वर में कहा, तुम अपना तमाशा बना रही हो। क्या तुम्हें मेरे ऊपर ऐसे बर्गेस की किसी लौंडिया की तरह चिल्लाना चाहिए? उसने तुरंत अपने कदम पीछे हटाए। क्या कहा तुमने मुझे?
मैंने तुम्हें कहा कि तुम्हें किसी कॉल गर्ल की तरह चिल्लाना बंद कर देना चाहिए। मैं तुम्हें इसके लिए पछताने पर मजबूर कर दूंगी, सड़े हुए आदमी। मैं तुम्हें बैंक से बाहर फेंकवा दूंगी, शहर से धक्के मारकर बाहर निकलवा दूंगी। मैं इस बात को पक्का करूंगी कि तुम जब तक जिंदा रहो तुम्हें दूसरी कोई नौकरी ना मिले। इतना ड्रामा मत करो। तुम्हें क्या लगता है तुम ऐसा करके मुझे डरा सकती हो? तुम लीड बीटर जैसे कमजोर आंसू बहाने वाले आदमी से बिजनेस नहीं कर रही हो। क्या तुम्हें अंदाजा है मैं तुम्हारी इन धमकियों और पागलपन की जरा भी परवाह नहीं करता? समझे तुम? मुझे उसके गुस्से के पीछे एक हैरानी दिखाई दी। वो फिर से चिल्लाई, वो तो देखेंगे, हट जाओ मेरे रास्ते से। मैं तुम्हारे बॉस से बात करूंगी और देखूंगी कि उसका इस बारे में क्या कहना है। फिर वो तूफान की तरह मेरे पास से निकलकर बरामदे में आ गई। ये खतरे की बात थी। अगर मैंने उसे स्टर्नवुड से बात करने दी तो मैं तो गया काम से। अब तक मैं खुद गुस्से की आग में तेजी से जल रहा था और मैं फुर्ती से उसके पीछे भागा। जब वो फोन उठाने ही वाली थी तभी मैंने उसके पास पहुंचकर उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। एक मिनट रुको। वो उल्टा घूमी और उसका बायां हाथ तेजी से उठा और मेरी नाक की साइड में आकर टकराया। मुझे उसकी उंगलियों के पोरों की हड्डियां अपनी खाल को चीरती हुई सी महसूस हुई। मेरे ख्याल से उसके बाद जरूर ही मेरे सब्र का बांध टूट गया होगा। मुझे सही ढंग से याद नहीं कि अगले कुछ पल क्या हुआ। अचानक ही मैंने खुद को उसके कंधे झिंझोड़ते हुए पाया। उसका गाजरी रंग का सिर आगे पीछे झटके खा रहा था और मैं उसकी तरफ ऐसे घूर रहा था जैसे मैं उसका खून कर दूंगा। उसने चीखने की कोशिश की, लेकिन उसके शरीर में इसके लिए जरा भी ताकत नहीं बची थी। उसका मुंह खुला हुआ लटक रहा था, आंखें खोपड़ी से बाहर निकलने को हो रही थीं और वो भीतर तक बुरी तरह से डर गई थी। मैंने उसे कुर्सी पर नीचे इतना जोर से पटका कि वो उछलकर तकरीबन बाहर गिरने को हो गई और अभी तक मेरे हाथ उसके कंधे पर थे और मेरा चेहरा उसके चेहरे के एकदम नजदीक। मैं धीरे से दरिंदगी भरे शब्दों में उसे कहने लगा, मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम इतने हफ्तों से लीड बीटर को परेशान कर रही थी, कभी मिंक कोट को खर्चे में शामिल करने के लिए, कभी किराया बढ़ाने के लिए और कभी घर बेचने के लिए। तुम उसके पीछे तब तक पड़ी रहीं जब तक वो बेचारा पागल होने के कगार पर नहीं पहुंच गया, लेकिन तुम उसे अपने रास्ते पर लाने में सफल नहीं हुई। मैंने तुम्हारे कोट का, तुम्हारे किराए का और तुम्हारे घर का मसला हल किया। एक दिन में मैंने उन सबको निपटा दिया। क्या तुमने मेरी बात सुनी? मैंने उनको एक दिन में निपटा दिया। उस कोट की वजह से तुमने तीस हजार डॉलर्स पर हाथ साफ कर लिया। बढ़े हुए किराए में से हर साल तुम पांच हजार डॉलर्स अपने लिए कमाओगी। तुम्हें पांच किराएदारों से छुटकारा मिल गया जिनसे पिंडा छुड़ाने की तुम्हारी हिम्मत नहीं थी, और तुमने अपना घर इतने बड़े मुनाफे में बेचा। ये सब कुछ सिर्फ मेरे कारण। इतना कहकर मैंने उसे फिर से जोर से झिझोड़ा और बोला, सुनी तुमने मेरी बात?
ये सब कुछ मेरे कारण हुआ है, मैंने किया है ये सब। तुम्हें क्या लगता है मैंने ये सब किस लिए किया है? क्योंकि मैं तुम्हारे ऊपर एहसान करना चाहता था। मैं इस धंधे में उसी वजह से हूं जिस वजह से तुम हो। मैं इससे पैसा कमाना चाहता हूं जैसे तुम कमाना चाहती हो। तो मैंने ऐसा क्या बुरा कर दिया? मैंने तुम्हें कोई धोखा दिया है? तुम्हारा कोई पैसा लिया है? ऐसा क्या किया है मैंने जिससे तुम इतनी बुरी तरह से चिल्ला रही हो? मैंने तुम्हारे लिए पैसा कमाया और अपना हिस्सा उन बेवकूफों से लिया जो तुम्हें पैसा देने के लिए मरे जा रहे हैं। तो तुम्हारे लिए इतना चिल्लाने की क्या बात है? क्या मेरी वजह से तुम्हारा एक भी पाई का नुकसान हुआ है? बोलो। इतना कहकर मैंने उसे छोड़ दिया और एक कदम पीछे हट गया। मैं बुरी तरह कांप रहा था और मेरे चेहरे पर पसीना था। आगे बढ़ो और करो कॉल स्टर्नवुड को, बताओ उसे, रो उसके सामने। मेरी नौकरी जाएगी, जाने दो, लेकिन तुम क्या खोगी? तुम्हें क्या लगता है मेरे बिना वो टैक्स फ्रॉड तुम कर पाओगी? बढ़ो आगे और करके देखो अपने आप, देखना कितनी जल्दी तुम जेल में पहुंचती हो। और अपने आप से तीस हजार डॉलर्स की बात भी बताना उसे। बढ़ो आगे और करो खुद बात। तुम्हें क्या लगता है मैं इन सब बातों की परवाह करता हूं? इतना कहकर मैंने उसकी तरफ पीठ घुमाई और बाहर टेरेस पर निकल गया। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं किसी युद्ध में हूं, अब या तो इस पार या तो उस पार। मैं एक कुर्सी पर बैठ गया और पांच मिनट तक सामने का दृश्य देखता रहा। तब मुझे एहसास हुआ कि वो मेरे पास खड़ी थी। उसने शिकायत भरे अंदाज में कहा, तुमने मुझे चोट पहुंचाई, मुझे जख्मी कर दिया और तुमने ये नहीं देखा कि तुमने मेरे साथ क्या किया। अपने रुमाल से अपनी नाक एक तरफ से दबाते हुए मैंने कहा, जहां से उसने मेरी खाल काट दी थी और थोड़ा खून भी निकल आया था। अपने आप को खुशकिस्मत समझो कि मैंने तुम्हारी गर्दन नहीं मरोड़ दी। वो चुपचाप मेरे बगल में बैठ गई। फिर बोली, मुझे एक ड्रिंक चाहिए, क्या तुम अपनी गंदी सोच से बाहर निकलोगे और मेरे लिए एक ड्रिंक ऑर्डर करोगे? मैं बरामदे में गया और मैंने बेल बजाई। यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि मेरा कोई भी शब्द आपको मेरे इमोशंस सही ढंग से नहीं बता सकता। मैं उससे लड़ा भी और मैंने उसे पुचकारा भी। मैं ये जानता था और वो भी ये जानती थी। इसका मतलब मैं अपनी ज़िंदगी की दुश्वारियों के उस पार पहुंच गया था और अब मुझे कोई भी नहीं रोक सकता था। ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जीत थी। हरगिज़ अंदर आया। उसके चेहरे के भावों से मैं बता सकता था कि वो मुझे उठाकर बाहर फेंके जाने के आदेश की प्रतीक्षा कर रहा था। जब मैंने उससे ये कहा, एक बोतल अपनी सबसे अच्छी शैंपेन लेकर आओ, तो उसका मुंह खुला का खुला रह गया। फिर उसने दूर बैठी Vestal की तरफ देखा और सिर झुकाकर बोला, यस सर, और ये ध्यान रखना कि इस बार ये तुम्हारी सबसे बढ़िया शैंपेन हो। अगर वो बढ़िया नहीं हुई तो मैं उस बोतल को तुम्हारे सिर के ऊपर ही फोड़ दूंगा।
उसने घूर कर मुझे देखा और उसकी आंखों में घृणा भरी हुई थी। उसके जाने के बाद मैंने टेलीफोन उठाकर ब्लैकस्टोन का नंबर लगाया। कॉनवे पर अभी तक कोई खबर आई है रायन? हाँ बिल्कुल है। मैं अभी उस स्टॉक से बाहर निकला हूँ। मिस शैली को पैंतीस हजार डॉलर्स का मुनाफा हुआ है और मैं तुम्हारे खाते में कमीशन के नौ सौ डॉलर जमा करवा रहा हूँ। ठीक है? मैंने बाहर टेरेस की तरफ देखा। वेस्टल अभी तक अपनी खरोंचों को देख रही थी। बहुत अच्छा, मिस शैली का चेक मेरे नाम पर बना दो, मैंने कहा। लेकिन Chad, मैंने उसे बीच में ही टोकते हुए कहा, तुमने सुना ना मैंने क्या कहा? तुम मेरे लिए काम करते हो, उसके लिए नहीं। मैं उसे अपना चेक दूंगा, समझे? जैसा तुम कहो Chad, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि यह ठीक नहीं है। मैंने बिना कोई जवाब दिए फोन काट दिया। इस दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं बना था जो मेरी नाक पर वार करे और उसकी कीमत अदा ना करे। पैंतीस हजार डॉलर्स मिलने की बजाय अब मिस शैली को सिर्फ बीस हजार मिलेंगे। बाकी के पंद्रह हजार मेरे खाते में जमा होंगे हर्जाने के रूप में। फिर मैं टेरेस पर पहुंचा और वेस्टल ने तुरंत अपनी जैकेट बंद कर ली और फिर उसने ऐसा कुछ किया जो मैं उससे करने की कतई उम्मीद नहीं कर रहा था, कुछ ऐसा जिससे मैं बुरी तरह से हैरान रह गया। उसने थोड़ा शर्माकर मुझे देखा और फिर शर्माते हुए ही हौले से मुस्कुराई। तुम्हें इस तरह से पीछे मुड़कर मुझे नहीं देखना चाहिए था। मेरे ख्याल से तुम मुझे ताड़ रहे थे। वेस्टल शैली को मैं ताड़ रहा था। उसका ये आरोप मेरे लिए एक बदमजा और भद्दा मजाक था। क्या ये इतनी भद्दी लड़की वाकई ये कल्पना कर सकती है कि मैं उसे छुपकर देख रहा था? मुझे लगा कि मुझे उसी पल उल्टी न आ जाए। किसी तरह अपने भावों को छुपाकर मैं अपने चेहरे पर एक मुस्कान ले आया और बोला, आप तो मुझे शर्मिंदा कर रही हैं मिस शैली। असल में मेरे दिमाग में कुछ चल रहा था। मैंने अभी अभी आपके लिए बीस हजार डॉलर्स कमाए हैं। उसकी आंखें चौड़ी हो गईं। मैंने उसके बगल में बैठते हुए कहा, असल में मैंने आपकी तरफ से एक गुस्ताखी की है। आज सुबह मैंने अपने ब्रोकर को ढाई लाख डॉलर की कीमत के कॉनवे सीमेंट के शेयर खरीदने की हिदायत दी थी। वो चार पॉइंट बढ़ गया और बीस हजार का मुनाफा लेकर आया। उसने मुझे घूर कर देखा और हाँफते हुए बोली, तुमने बिना पूछे, मेरी परमिशन लिए बिना मेरे पैसे में से ढाई लाख डॉलर्स यूज किए। मैंने तुम्हारा पैसा इस्तेमाल नहीं किया, मैंने तुम्हारे नाम का इस्तेमाल किया जिसकी कीमत पैसों से कहीं ज्यादा है। दूसरे शब्दों में मैंने तुम्हारी साख को गिरवी रखा। मैंने ऐसी चीज कभी नहीं सुनी। मान लो अगर वो स्टॉक नीचे गिर जाता तो, या फिर मैं इसकी जिम्मेदारी नहीं लेती तो? मैं मुस्कुराया और बोला, स्टॉक नीचे जा ही नहीं सकता था। अगर आप ढाई लाख डॉलर्स किसी एक शेयर में लगाते हैं तो उसकी स्टॉक वैल्यू लाजमी तौर पर ऊपर ही जाएगी। क्या ये बात जाहिर नहीं है? लेकिन तुमने मेरी राय नहीं ली। अच्छा, तुमने कितना पैसा बताया था, कितना फायदा हुआ है मुझे?
बीस हज़ार डॉलर्स। लेकिन अगर तुमको उसे लेने में कोई प्रॉब्लम है तो बोल दो, मैं ले लूंगा। वो देर तक मुझे देखती रही। उसकी आंखों में मनमोहक और तारीफ के भाव उभर आए। ऐसा लगता है मिस्टर विंटर्स कि तुम वाकई बहुत ही होशियार आदमी हो। अच्छा, एक घटिया बदमाश और खतरनाक डाकू होने के बावजूद। वो हंस पड़ी। तब मैं गुस्से में थी। ठीक है, तो अब अगर तुमको ऐसा नहीं लगता है कि मैं घटिया बदमाश हूं तो आगे बढ़ो और मुझसे माफी मांगो। मैं अब ऐसा नहीं सोचती। I am sorry. और वैसे अच्छा होगा अगर तुम भी मुझसे माफी मांगो। तुमने मुझे चोट पहुंचाई है। मैंने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा। लगता है तुम्हें पहली बार किसी ने हाथ लगाया है। तुम इसे अपनी मनमर्जी के हिसाब से सोच रही थी। तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि मैंने तुम्हारी अच्छी खासी धुनाई नहीं की। मुझे अपने पीछे से धीमे से खांसने की आवाज आई और मैंने पीछे मुड़कर देखा। ये हरगिज था शैंपेन के साथ। सारा सामान टेबल पर रखकर वो जाने के लिए मुड़ा ही था कि मैंने उससे कहा, जरा रुको, पहले मुझे इसे चखने दो। फिर मैंने उसे चखा और सिर हिलाकर उससे कहा, काफी बेहतर है, थोड़ी और ठंडी हो सकती थी, लेकिन कोई बात नहीं, चलेगा। चलो अब निकलो यहां से। उसके जाने के बाद Vestal खिलखिलाई और बोली, मैं तो सोच भी नहीं सकती कि वो क्या सोच रहा होगा। तुमको उससे इस तरह से नहीं बोलना चाहिए था। क्यों नहीं बोलना चाहिए था? ये उसे उसकी औकात दिखाने का टाइम था। अब छोड़ो उसे, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरे ख्याल से हमें बिजनेस की बातें करनी चाहिए मिस शैली। तुमने हॉवे के साथ क्या तालमेल बिठाया है? मैंने उससे अभी कोई डील नहीं की है। मैं इतने गुस्से में थी कि वो जो कह रहा था मैंने सुना ही नहीं। मैंने उससे कहा कि मैं उससे बाद में मिलूंगी। तब ठीक है, उसको मैं संभाल लूंगा। हॉवे बड़ा ही काम का आदमी है। वो बिना किसी परेशानी के बढ़ा हुआ किराया वसूल सकता है, लेकिन उसको कंट्रोल में रखने के लिए मेरी ज़रूरत है। और हाँ, अब जब हमारे बीच की सारी गलतफहमियां दूर हो गई हैं तो मैं तुमसे तुम्हारे इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करना चाहता हूँ। बैंक ने कई महीनों से तुम्हारे एक्स्ट्रा डॉलर्स से कुछ कमाई करने की कोशिश नहीं की है। मैं तुम्हें सलाह देता हूँ कि तुम इस बारे में फैसले करने के अधिकार मुझे दे दो। मैं तुम्हारी अथॉरिटी वाले एक चौथाई मिलियन डॉलर्स को फ्री करना चाहता हूँ ताकि मैं उससे जुआ खेल सकूं। ये बात साफ है कि अगर मैं बीस हजार डॉलर से ज़्यादा का नुकसान उठाता हूं तो इन पैसों का इस्तेमाल बंद हो जाएगा। मैं हर पंद्रह दिन का हिसाब किताब तुम्हें ये दिखाने के लिए दिया करूंगा कि मैं तुम्हारे पैसे से क्या कर रहा हूं, और अगर मैं तुमको महीने में कम से कम पाँच हजार डॉलर कमाकर नहीं दे सका तो तुम्हारा पैसा वापस से गिल्ट संबंधी स्टॉक्स में चला जाएगा। लेकिन मैं बीस हजार डॉलर्स खोना नहीं चाहती।
मैं इस बात के लिए सहमति नहीं दे सकती। मैंने अभी अभी तुम्हारे लिए बिना किसी चीज़ के बीस हज़ार डॉलर्स कमाए हैं कि नहीं? असल में मैं मार्जिन मनी सप्लाई पर ही दांव लगाऊँगा। तो फिर तुम्हें किस बात की चिंता है? लेकिन अगर तुम कुछ टैक्स फ्री कमाई नहीं करना चाहती हो तो बोलो, मुझे कोई परेशानी नहीं है। वो थोड़ा हिचकिचाई, फिर बोली, लेकिन फिर मुझे हर हफ़्ते रिपोर्ट चाहिए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तुम हर हफ़्ते रिपोर्ट ले लेना। क्या तुमको वाकई लगता है Chad कि तुम एक महीने में मुझे टैक्स फ्री पाँच हज़ार डॉलर कमा कर दे सकते हो? मुझे पक्का यकीन है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। तो ठीक है, तुम ये पैसा ले सकते हो। लेकिन वैसे मुझे लगता है कि तुम इसमें से अपने लिए भी ज़रूर कुछ कमा रहे होंगे। बेशक ज़रूर कमाऊँगा। मेरे ब्रोकर के साथ मेरी सेटिंग है, लेकिन इसका तुम्हारे ऊपर एक पैसे का भी खर्चा नहीं आएगा। उसके लिए ये महँगा पड़ेगा। मैं जो भी लूँगा वो उससे वसूल करूँगा। इतना कहकर मैं अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया। तो ठीक है मिस शैली, अब सब कुछ तय हो गया है तो मेरे ख्याल से मुझे चलना चाहिए। मुझे और भी बहुत सारे काम करने हैं। उसने बड़ी ही मोहक नज़रों से मुझे देखा और बोली, क्या तुम आज रात मेरे साथ यहाँ डिनर करना पसंद करोगे? ज़रूर करता, लेकिन आज मेरी एक डेट है। वो अचानक उदास हो गई। ओह, कोई गर्लफ्रेंड? नहीं नहीं, कोई लड़की नहीं। मैं फाइट देखने जा रहा हूँ, पार्क साइड स्टेडियम के बाहर। ओह, मैं भी हमेशा से फाइट देखना चाहती थी। क्या तुम मुझे अपने साथ लेकर चलोगे? मैं उसे मना करने ही वाला था कि तभी अचानक मैंने महसूस किया कि सबसे अलग और प्रसिद्ध मिस शैली, सत्तर मिलियन डॉलर्स की मालकिन, वास्तव में इस शाम एक भूखी मछली की तरह कांटा निगलने के लिए तैयार थी। ये एक बड़ा ही शानदार मौका था, इतना शानदार कि उसे टाला नहीं जा सकता था। ये मेरी साख को बहुत अच्छी मजबूती प्रदान करने वाला था और खिलाड़ी लड़कों पर इस बात का मेरा तगड़ा रौब पड़ता जब वो Vestal शैली को मेरी बाहों में झूलते देखते। क्या तुम वाकई चलना चाहती हो? मैंने पूछा। हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो ठीक है, मैं तुम्हें सात बजे लेने आऊँगा। डिनर हम स्टेडियम में भी ले सकते हैं। मैं सात बजे तैयार मिलूँगी। बढ़िया, तो मैं चलता हूँ। अलविदा मिस शैली। और हाँ, जाने से पहले एक बात और, मेरे पास तुम्हारी वो कार अभी भी है। क्या मैं उसे कुछ और समय के लिए अपने पास रख सकता हूँ? हाँ हाँ, क्यों नहीं, जितने समय तक रखना चाहते हो उसे अपने पास रखो। जब मैं क्लिफ रोड से नीचे आते हुए वापस लिटिल ईडन तक ड्राइव कर रहा था तो मैंने हिसाब लगाया। दो दिनों में मैंने चौबीस हज़ार डॉलर्स पार कर लिए थे।
ये विश्वास करने लायक नहीं था, लेकिन सच्चाई यही थी। रायन ब्लैकस्टोन के साथ मेरी जुगलबंदी मुझे कम से कम एक हज़ार डॉलर्स कमा के देगी। अब मुझे चिंता किस बात की थी? मुझे इतने नायाब मौके मिल रहे थे। अगर मैंने ये सब कुछ सही ढंग से संभाल लिया तो मैं इतना पैसा कमा सकता था जिसका कोई अंत नहीं था। अध्याय पाँच। शुरुआती मुकाबलों की अंतिम फाइट चल रही थी, जब हमने स्टेडियम के रेस्टोरेंट को छोड़ा और मंद रोशनी से प्रकाशित गलियारे में चलते हुए रिंग के साथ में लगी अपनी सीटों तक पहुँचे। जल्द ही मुझे ये महसूस हुआ कि Vestal शैली को शाम को अपने साथ बाहर ले जाना एक राजसी घटना के समान था। वो एक लहराता हुआ सफ़ेद इवनिंग गाउन पहने हुए थी, जिसके जालीदार कपड़े ने उसके पतले कंधों को छुपा रखा था। वो हीरों से लकदक कर रही थी। उसके गले में डायमंड का कॉलर सेट था और उसके बालों में भी हीरे जड़े हुए थे। उसकी कलाइयों पर भी हीरे थे। इन सब चीज़ों का प्रभाव बहुत ही जोरदार था। स्टेडियम में हम एक बड़ी सी रोल्स रॉयस में गए। कार का शॉफर जोए क्रीम कलर की सजी हुई यूनिफॉर्म पहने, घुटनों तक आते चमड़े के बूट, हाथों में दस्ताने और काली पट्टी से सजी क्रीम कलर की पीक कैप पहने गाड़ी से बाहर निकला। उस वक्त मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं हॉलीवुड के किसी किस्से कहानी का हिस्सा हूँ। और जब स्टेडियम का मैनेजर हमारे स्वागत के लिए नीचे आया, तब मुझे महसूस हुआ कि वो शाम वाकई एक शाही महफिल की तरह थी। डिनर के बीच में प्रेस वाले वहाँ पहुँच गए और हमारे खाना खाने के बाकी के समय के दौरान वो अपनी फ्लैश लाइट्स हमारे ऊपर ही चमकाते रहे। ऐसा लगता था कि मिस शैली आम जीवन में कम ही प्रकट होती थी और उसकी आज की इस यात्रा ने काफ़ी सनसनी मचा दी थी। Vestal शैली भी इस धमाकेदार आउटिंग का उतना ही मज़ा उठा रही थी जितना कि मैं। मुझे ये नहीं लग रहा था कि वो मेरी सोहबत में होने की वजह से इतना खुश है। मुझे लगा कि जो हलचल और ध्यान हमें मिल रहा था, उसकी वजह से वो इतनी खुश थी। ये तो मुझे बाद में एहसास हुआ कि वो मेरे साथ के कारण इतनी ज़्यादा प्रसन्न थी। जब हम कॉफ़ी पी रहे थे तो एक बड़ा विशालकाय ग्रे कलर का सूट पहने सख्त चेहरे वाला आदमी हमारी टेबल पर आया। उसने हल्की सी मुस्कान के साथ Vestal का अभिवादन किया। ये तो एक रिकॉर्ड होना चाहिए मिस शैली, आप फाइट देखने पहुँची हैं, उसने कहा। उसने मुझे देखकर शर्माते हुए कहा, मुझे इसके लिए मिस्टर विंटर्स ने राजी किया। आखिरकार जीवन में हमें सारी चीज़ें कम से कम एक बार तो आजमा कर देखनी ही चाहिए। Chad, ये सिटी पुलिस से लेफ्टिनेंट सैम लेगेट हैं और लेफ्टिनेंट ये हैं मिस्टर विंटर्स, एक बैंकर। ये पहला मौका था जब मैं लेगेट से मिला था।
और मैं साफ देख सकता था कि वो मुझे देखकर खुश नहीं था। उसने मुझे घूरते हुए कहा, मैंने शायद आपको पैसिफिक में देखा है, मिस्टर विंटर्स। मैं साफ साफ समझ रहा था कि वो मुझे ये जताना चाहता था कि मैं सिर्फ एक क्लर्क था जिसे मेरा बॉस धक्के मारकर कभी भी बाहर निकाल सकता था। मैंने निर्विकार भाव से कहा, मैं नहीं जानता, हमारे बैंक में काफ़ी भीड़ होती है। उसके बाद एक दो और औपचारिक बातों के बाद उसने मेरी तरफ एक छोटी सी मुस्कान फेंकी और फिर वापस भीड़ में खो गया। उसके जाने के बाद शैली ने बड़े ही उत्साहित स्वर में बताया, लेफ्टिनेंट और मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं। मैं उसे तब से जानती हूँ जब वो गश्त पर होता था। वो कभी कभी रात के खाने पर आता है और अपने केसों के बारे में मुझे बताता है। हाँ हाँ ठीक है, लेकिन अब अगर तुम उसी के बारे में बातें करती रही तो हमारी फाइट मिस हो जाएगी। चलो, हम अपनी सीटों पर जाकर बैठ गए। शाम का मुख्य मुकाबला शुरू होने ही जा रहा था। मुकाबला कांटे की टक्कर का था। दोनों ही फाइटर पूरे जोश से लड़ रहे थे। कभी एक दूसरे पर भारी पड़ता तो कभी दूसरा पहले पर। भीड़ जैसे जोश से पागल हो रही थी। हर कोई बुरी तरह से चिल्ला रहा था। Vestal को दोनों में से जो फाइटर पसंद आया था, फाइट शुरू होने से पहले उसने उसके ऊपर एक छोटा सा सौ डॉलर का दांव भी लगाया था। जैसे ही उसका पसंदीदा फाइटर दूसरे पर हावी होता तो वो बुरी तरह से जोश में आकर चिल्लाने लगती, और जब दूसरा फाइटर उसके वाले फाइटर पर हावी होता तो वो किसी पागल जीव की तरह आगे बढ़कर अपने वाले फाइटर को जोश दिलाने के लिए और भी बुरी तरह से चिल्लाने लगती। इस सारी प्रक्रिया के दौरान मैंने महसूस किया कि उसने कम से कम दस बार मेरे हाथों को अपनी कलाइयों में जकड़ा था। एक बार जब उसके वाले फाइटर ने दूसरे फाइटर को बुरी तरह से जख्मी करके गिरा दिया तो वो तेज तेज सांसों के साथ बोली, वाह, ये हुई ना कुछ बात। मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि फाइट ऐसी होगी। ओह चैड, मुझे बहुत खुशी है कि मैं तुम्हारे साथ यहाँ आई। मैंने इस बात को साफ साफ महसूस किया कि अब मैं मिस्टर विंटर्स से ओह चैड हो गया था। लड़ाई के आखिरी राउंड तक पहुंचते पहुंचते तो उसकी ऐसी हालत हो गई कि मुझे ज़बरदस्ती पकड़कर उसे पीछे खींचना पड़ा, नहीं तो वो रिंग से बाहर निकलकर रस्सियों तक पहुंच गई होती। मैं उसके ऊपर चिल्लाया, जरा शांति से काम लो। लेकिन दूसरों की तकलीफ में आनंद लेने वाले पागलों की तरह व्यवहार करने वाली वो वहां अकेली नहीं थी। वहां जो शोर मच रहा था वो लोगों के कानों के पर्दे फाड़ देने के लिए काफी था। जब फाइट खत्म हुई तो वो निढाल सी होकर मेरे ऊपर ढेर हो गई। मुझे उसे पकड़कर संभालना पड़ा, वरना वो फर्श पर गिर गई होती।
उसने हांफते हुए कहा, मुझे यहाँ से निकालो Chad, मुझे लगता है मैं बेहोश होने वाली हूँ। रिंग के चारों तरफ से घिरे हुए प्रेस के झुंड से निकलकर अचानक लेगेट वहां प्रकट हुआ। क्या तुम्हें कोई मदद की जरूरत है मिस्टर विंटर्स? मैं मिस शैली को जल्दी से बाहर निकालना चाहता हूँ, मैंने कहा। मेरे साथ आओ। वो आगे हो लिया, भीड़ के बीच जबरदस्ती अपना रास्ता बनाते हुए, जो कोई पुलिस वाला ही बना सकता था। मैं Vestal को आधा उठाए हुए और आधा चलाते हुए उसके पीछे पीछे था। वो हमें स्टाफ क्वार्टर और ड्रेसिंग रूम्स की तरफ ले गया, लोगों की भीड़ से दूर, जो बाहर जाने के रास्ते पर उमड़ी पड़ रही थी। तुम यहाँ इंतजार करो, मैं तुम्हारी कार लेकर आता हूँ, उसने कहा। उस वक्त मैं एक मध्यम रोशनी वाले रास्ते पर खड़ा था। बॉक्सिंग अरीना की गर्म और उमस भरी हवा अपने चेहरे पर मुझे महसूस हो रही थी। उस वक्त मैंने Vestal को कंधों से थाम रखा था। तुम कैसा महसूस कर रही हो? मैंने पूछा। मैं अब ठीक हूँ। ये गर्मी और जोश के कारण था। मैं पहले कभी भी इतना उत्तेजित नहीं हुई। मुझे पहले कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ। इतना कहकर उसने अपना चेहरा ऊपर उठाया और मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में ऐसा भाव था जिसने मुझे जड़ तक हिला दिया। उसकी आंखों में जो भावनाएं थीं उनको मैं बहुत ही अच्छी तरह पढ़ और समझ सकता था। उसके गले की नसें कांप रही थीं और दिल की धड़कनें इतनी तेज थीं कि मैं उनको साफ साफ सुन पा रहा था। इस दृश्य ने मुझे अंदर तक हिला दिया। वो इतनी छोटी और भद्दी थी कि मैंने कभी उसके बारे में इस तरह से सोचा ही नहीं था। मैं यकीन नहीं कर सकता था कि वो मेरे लिए इस तरह की भावनाएं रखती होगी। मैं कनखियों से सामने रास्ते की तरफ देखते हुए इस तरह से उससे दूर हट गया जैसे लेगिट को ढूंढ रहा हूं। मैं नहीं चाहता था कि वो मेरे चेहरे पर नफरत के भाव देखे। वो मुझसे दूर छिटक गई और बोली, मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ। यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी है। आओ चलते हैं और उसे ढूंढते हैं। मैंने उसका हाथ पकड़ने की कोशिश की, लेकिन उसने उसे झटक दिया। तुम शायद मेरी जीत की रकम भूल गए हो। क्या उसे लेने के लिए नहीं जाओगे? अरे पैसे कहीं भागे थोड़ी जा रहे हैं। मैं पहले तुम्हें कार में बिठा दूं, फिर ले आऊंगा, मैंने कहा। नहीं, उसे अभी लेकर आओ। उसकी आवाज में कठोरता की झलक थी। मुझे नहीं लगता मैंने कभी किसी को इतना नाखुश देखा था। उसका चेहरा दुख और निराशा से मुरझाया हुआ था। अब जाओ भी, वो चिल्लाई और उसकी आवाज से ऐसा लगा जैसे वो अभी रोने वाली थी। मैं हैरान होते हुए वहां से चला गया कि आखिर ये क्या तमाशा हो रहा था। जब मैं उसके द्वारा दांव पर जीते गए पैसे इकट्ठा करने के बाद गलियारे में वापस आ रहा था, तब अचानक मुझे उसके दुख का एक कारण समझ में आया और उस विचार ने मुझे बहुत बुरी तरह से विचलित कर दिया। मैं अचानक थमकर वहीं खड़ा हो गया।
कहीं ऐसा तो नहीं कि वो मुझे चाहने लगी थी और कहीं उसकी उस दुख भरी नज़र का ये मतलब तो नहीं था कि वो जानती थी कि वो कितनी भद्दी थी और उसने मेरी विरक्ति को भांप लिया था। लेकिन फिर मैंने खुद को समझाते हुए कहा, अरे नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। वो इतनी अमीर है, सत्तर मिलियन डॉलर्स की मालिक, वो इतनी बेवकूफ़ नहीं हो सकती कि एक बैंक क्लर्क के प्यार में पड़ जाए। मैंने इस विचार को अपने दिमाग से झटक दिया और ऊपर भागकर गलियारे में पहुंचा, लेकिन वो वहां से जा चुकी थी। सामने से लेगेट चलता हुआ उधर ही आ रहा था। उसने मुझे बताया, मिस शैली घर जा चुकी हैं, वो काफ़ी परेशान लग रही थीं, शायद उस फाइट की वजह से। मैंने उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान न देते हुए कहा, अच्छा लेफ्टिनेंट, गुड नाइट, मैं चलता हूँ। जब मैं वापस अपने अपार्टमेंट में पहुंचा तो मैंने ग्लोरी को अपना इंतज़ार करते हुए पाया। ये मेरी वो ब्लॉन्ड डेट थी जिससे आज शाम मुझे मिलना था। उसने मुझे देखकर शिकायती अंदाज में कहा, मैं घंटों से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ, कितनी देर कर दी तुमने। अभी थोड़ी देर और इंतज़ार करो, मुझे थोड़े ज़रूरी काम निपटाने हैं। इतना कहकर मैं फ़ोन के पास गया और मैंने Vestal का नंबर लगाया। उधर से मिस डोलान की आवाज़ सुनाई दी, जी कहिए मिस्टर विंटर्स, मैं मिस शैली से बात करना चाहता हूँ। I am sorry mister Winters, लेकिन मिस शैली सोने चली गई हैं। क्या मैं उनसे एक मिनट के लिए भी बात नहीं कर सकता? जी नहीं। बड़े अफसोस की बात है। खैर कोई बात नहीं, आप उनको प्लीज़ बता दीजिएगा कि मैंने फ़ोन किया था। मैं बस ये जानना चाहता था कि अब उनकी तबीयत कैसी है। ठीक है, मैं उनको बता दूंगी। धन्यवाद। इतना कहकर मैं थोड़ा रुका और मैंने फिर से बोलना शुरू किया, और हाँ मिस डोलान, मैंने अभी तक तुम्हारा धन्यवाद तो किया ही नहीं है। लेकिन उधर से लाइन कट चुकी थी। ये दूसरी बार था जब उसने बीच में ही मेरी बात काट दी थी। मैंने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा और मिस डोलान के बारे में सोचने लगा। न जाने क्यों अब वो मुझे थोड़ी दिलचस्प लगने लगी थी। फिर मैंने ब्लैकस्टोन के घर का नंबर मिलाया। जब उसने फ़ोन उठाया तो मैंने कहा, सुनो रायन, हम आगे बढ़ सकते हैं। मैं कल ढाई लाख डॉलर के बॉन्ड कैश करवाने का इंतज़ाम करता हूँ और इसके साथ ही मैं मिस शैली के नाम वेस्टर्न कैलिफोर्निया बैंक में एक स्पेशल अकाउंट खोल रहा हूँ। तुम्हारा काम इस पैसे को लगाना है और उसके लिए हर महीने मुनाफा कमाना है। हमारे पास बीस हज़ार डॉलर के नुकसान की लिमिट है। अगर ये नुकसान उससे आगे बढ़ा तो तुम ये अकाउंट खो दोगे। ब्लैकस्टोन ने जवाब दिया, अरे ये पक्का है, मैं पाँच हज़ार डॉलर के नुकसान से आगे नहीं जाऊंगा। मैं इस अकाउंट को ऐसे समझूंगा जैसे ये मेरा खुद का ही अकाउंट है। ऐसा लगता है कि तुम और मैं अपने लिए थोड़े से एक्स्ट्रा डॉलर्स कमाने वाले हैं। मेरा भी यही विचार है। और हाँ, एक बात और रायन, मैं तुमसे हर हफ़्ते रिपोर्ट चाहता हूँ जो मुझे ये बताए कि तुम क्या कर रहे हो और आगे क्या करने का इरादा रखते हो। इन्वेस्टमेंट का पूरा फैसला मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूँ, लेकिन मुझे हर सोमवार को वो स्टेटमेंट चाहिए। हाँ ठीक है, वो तुम्हें मिल जाएगी। तो ठीक है, कल से ही ये काम शुरू कर दो। जब तुम्हें पैसे की ज़रूरत हो तो मुझे बता देना। जैसे ही मैंने फ़ोन रखा, ग्लोरी ने पूछा, क्या तुम नाटक कर रहे थे या ये सब कुछ सच है? क्या वाकई तुम्हारे पास ढाई लाख डॉलर्स हैं? मैंने एक ठंडी सांस ली और ये महसूस किया कि मुझे ग्लोरी के आगे ये सब बातें नहीं करनी चाहिए थी। वो कई बार मुसीबत साबित होती थी, लेकिन उसकी सबसे अच्छी बात ये थी कि वो अपना मुँह बंद रख सकती थी। अचानक मुझे किसी से Vestal के बारे में बात करने की ज़रूरत महसूस हुई और मैंने कहा, जब तुम पिछली बार यहाँ आई थी ग्लोरी, तब मैं मिस शैली का फाइनेंशियल एडवाइज़र बन गया था। शायद किस्मत की मेहरबानी से अब मैं अपने लिए थोड़ा पैसा बना सकता हूँ। मैंने हमेशा से ये सुना है कि उसका बड़ा ही खौफ है, ग्लोरी ने कहा। हाँ, वो कुछ ऐसी ही है, लेकिन लगता है मेरा मर्दाना जादू उसके ऊपर काम कर गया है। आज रात तो उसने मुझे करीब करीब बहका ही लिया था। मेरी ये बात सुनते ही ग्लोरी तेज़ी से उठकर खड़ी हो गई और ज़ोर से चिल्लाई, तुम कितने बड़े गधे हो चैड! मुझे तो लगता था कि तुम्हारी इस खोपड़ी में थोड़ी बहुत अकल होगी, लेकिन लगता है ये बिल्कुल खाली है। मैं बुरी तरह से चौंक पड़ा। क्या मतलब? अरे, अगर मुझे कोई करोड़ों मिलियन डॉलर की संपत्ति का मालिक रिझाएगा तो मैं तो उसे कभी नहीं रोकने वाली। यहाँ तक कि अगर उसकी लकड़ी की टांगे हों या नकली दांत हों तो भी नहीं। मैं जानती हूँ कि वो देखने में काफ़ी भद्दी है, लेकिन इतनी बुरी भी नहीं है। उसके पास कितनी दौलत होगी? मैं नहीं जानता, कम से कम सत्तर मिलियन डॉलर्स तो होंगे ही, हो सकता है ज़्यादा भी हों। और तुमने अभी कहा कि तुमने उससे ढाई लाख डॉलर्स तुमको देने के बारे में बात की है। हाँ, तो इसमें क्या खास बात है? ये तो बिल्कुल एक सपने जैसा लग रहा है चैड। अच्छा सही सही बताओ कि आज हुआ क्या था। मैंने उसे फाइट के बारे में बताया, Vestal के रिएक्शंस के बारे में बताया और मध्यम रोशनी वाले उस गलियारे में क्या हुआ और उसके बाद कैसे वो मुझसे नाराज़ हो गई वो भी बताया। तुम उसे अभी की अभी फ़ोन करो। अरे मैंने किया था, लेकिन उसकी सेक्रेटरी ने बात ही नहीं कराई। मैंने उसके लिए एक मैसेज छोड़ दिया है। एक मैसेज? हे भगवान, तुम कब सीखोगे चैड? एक लड़की सिर्फ एक मैसेज नहीं चाहती, वो उससे ज्यादा कुछ चाहती है। तुम्हें उसके लिए थोड़े फूल भेजने चाहिए। उसके उठने से पहले ही उसके लिए एक अच्छा सा बुके भेजो। लेकिन ऐसा करना ठीक नहीं होगा ग्लोरी। उसे लगेगा कि मैं शायद उसकी तरफ आकर्षित हो रहा हूं और ये चीज दुनिया की वो आखिरी चीज है जो मैं कभी करना चाहूंगा। ग्लोरी ने मुझे घूरते हुए कहा, तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है चैड? तुम ठीक हो या तुम्हारे अंदर कुछ गड़बड़ हो गई है?
मेरे अंदर तो कोई गड़बड़ नहीं हुई है, लेकिन तुम्हारे बासी सड़े हुए दिमाग में क्या चल रहा है? मेरा दिमाग इतना भी सड़ा हुआ नहीं है डार्लिंग। इतना सारा पैसा अगर सामने हो तो कोई इस तरह से कैसे व्यवहार कर सकता है जैसे तुम कर रहे हो? बात को समझने की कोशिश करो। वो देखने में भद्दी है और अकेली है, और फिर अचानक तुम्हारे जैसा एक खूबसूरत शानदार नौजवान उसके पास आता है तो वो उसके प्रेम में पागल क्यों नहीं हो जाएगी? मेरी सलाह मानो, अपने पत्ते सही ढंग से खेलो। एक महीने के अंदर अंदर तुम्हारी उससे शादी हो सकती है। मैं ज़ोर से चिल्लाया, उससे शादी? वो इस धरती की आखिरी औरत होगी जिससे मैं कभी शादी करूँगा। इस ज़िंदगी में तो कभी नहीं। अपनी बाकी की सारी ज़िंदगी उस सूखी हुई बद दिमाग छोटी सी बंदरिया के साथ बंधे रहना, मैं तो इस बात की कल्पना भी नहीं कर सकता। तुम पागल हो गई हो। ग्लोरी ने मुझे घूरा और फिर बड़े ही प्यार से बोली, माय डियर, तुम अपनी बाकी की सारी ज़िंदगी सत्तर मिलियन डॉलर से विवाहित होने की कल्पना करो। उन पैसों की कल्पना करो, बस। मैंने कुछ कहने के लिए मुँह खोला, लेकिन फिर रुक गया। आहा, लगता है धीरे धीरे तुम्हारे भेजे में बात घुस रही है। मान लो तुम उसके साथ शादी कर लेते हो तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम कोई गर्लफ्रेंड नहीं रख सकते। इस बात को इस तरीके से सोचो। तुम्हें क्या लगता है कि तुम ढाई लाख डॉलर्स को कंट्रोल कितने लंबे समय तक कर पाओगे? अगर तुम उससे प्रेम नहीं करते हो तो वो नाराज़ और हताश हो जाएगी और फिर वो तुम्हारी खाट खड़ी कर देगी। पहली गलती पर ही वो तुमसे वो सारा पैसा छीन लेगी। लेकिन अगर तुम उससे शादी कर लेते हो तो तुम्हारी पाँचों उंगलियाँ घी में होंगी और सिर कढ़ाई में। उससे थोड़ा प्यार से पेश आओ, उसे पुचकारो। ज़िंदगी में ऐसा कुछ नहीं होगा जो तुम उससे हासिल ना कर पाओ। मैं तुम्हें अच्छी तरह जानती हूँ। अगर तुमने एक बार ठान लिया तो तुम्हें कोई नहीं रोक पाएगा। मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए, मैंने कहा। मैं छत की तरफ़ निहारते हुए करीब दस मिनट तक बैठा रहा और फिर अचानक खड़ा हो गया। क्या तुमने अपना मन बना लिया है, चैड? ग्लोरी ने पूछा। मैंने हंसकर कहा, हाँ, मुझे ऐसा ही लगता है। आखिर सत्तर मिलियन डॉलर्स का सवाल है। इससे आगे की कहानी के लिए सुने जेम्स हैडली चेइस के नॉवल Sucker Punch का तीसरा भाग।